27 एपरिन 1819 में स्कॉट्लेंड में जन में सर विलियम मुईर एक प्रसिद इतिहासकार और लेखक गुजरे हैं जिन्होंने भारत में अपना अच्छा खासा वक्त गुजारा वर्ष 1865 में उन्हें भारत सरकार का विदेश सचिव भी बनाया गया वर्ष 1884 में मुईर को रोयल एशियाटिक सोसाइटी का अध्यक्ष चुना गया इसके अलावा उन्होंने एडिन बर्ग विश्विध्याले में प्रिंसिपल के पद पर भी कार्य किया वर्ष 1861 में मुईर की दा लाइफ आफ मुहम्मद नामक पुस्तक चार खंडों में प्रकाशित हुई दा कुरान इट्स कंपोजिशन एंड टीचिंग में सर विलियन कुरान के संबंद में लिखते हैं कुरान इसलाम का मूल आधार है राजनीतिक वैवस्ता नैतिक वैवस्ता और विज्यान के छेतर में उसका प्रभाव उतना ही है जितना की धार्मिक मामलों में कुरान इतना सरुश्रेस्ट है और वेवारिक है कि उसकी आलोचना करने वालों के पास पुई प्रश्न नहीं बचता